क्या फिन बेलर ले पाएंगे अस्टिन थियोरी से बदला तो गाइस डेवली डेवली वी मंडे नाइट रो 20 दिशंबर के एपिशोट को होने में अब कुछ ही घंटो कास समय बाकी हैं अब डेवन पीपीवी को होने में भी काफी कम समय बाकी हैं इसे में रो के इस एपिशोट से डेवन पीपीवी के लिए काफी जबदस्त बिल्ड अप देखने को मिलेगा और इस वीडियो में हम इनी सब चीजों को लेकर बात करने वाले हैं कि हमें मंडे नाइट रो के इस एपिशोट में क्या कुछ देखने को मिलेगा तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इसे कर दीजिएगा लाइक और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बाहर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा तो मंडे नाइट रो की सुरुआत होने वाली हैं बोबी लेशली के सेगमेंट से जैसे कि लाइस्ट वीक बोबी लेशली ने जवर्दस तरीके से सेथ रोलिंस, केविन ओवेंस और बिग ई को हरा कर डेवन के लिए में अपनी जगा बनाई तो यहां पर वो भी लेशली डेवन पीपीवी में होने वाले फैटल फॉरवे डेवली डेवली चैंपियंसिप मैच को लेकर बात करने वाले हैं तो इसी दोरान सेथ रोलिंस, केविन ओवेंस और बिग ई की एंटरफेयर कने वाले हैं इसके बाद हमें एक शिंगल मुकाबला युनाइटेड इस्टेट्स चैंपियन डेमियन प्रिष्ट और डॉल्फ जिगलर के बीच देखने को मिलेगा यह एक चैंपियंसिप कंटेंटर मुकाबला होने वाला है यानि कि यह एक नॉन टाइट लेकिन जब बियांग अबले रेम पर थी तो डोडरोप ने उनके उपर पीच से हमला कर दिया था तो यहाँ पर इन दोनों का मुकाबला देखने को मिलेगा शाथ यहाँ पर इनकी पहली गेस्ट होने वाली है मरीज लेकिन यहाँ पर देमिज को इन्वाइट नहीं किया ग साथ इसाथ डेवली डेवली ने एक शिंगल मुकाबला फिन बेलर और एस्टिन ठ्योरी के बीच तै कर दिया हैं जैसे कि पिछले दो अपतों से एस्टिन ठ्योरी फिन बेलर को परेशान कर रहे हैं कभी उनको उपर हमला कर देते हैं तो कभी उनके मैच में एंटर फेर त अन्यवाद